बड़ा कठीन सवाल है मेरे लिए मैं कहूंगा कि पहले तो आप स्वयम चिंतन करें, आत्मचिंतन करें करें ऐसा तो नहीं है कि जीवन जीने का जो तरीका आपने चुना है आप चाहते हैं वैसे ही जिन्दगी आपके बच्चे भी जीए और थोड़ा सा भी उनमें बडलाग आता है तो आपको लगता है कि पतन हो रहा है वैल्यूस का हास हो रहा है मुझे बारावर याद है एक बार मैं स्टार्ट अप से जुड़े हुए नव जमानों से मैंने एक समारों किया तो बंगाल के एक बेटी जिसने स्टारट अफ शुरू किया अपनी पूरी कैरियर छोड करके तो उस्ने अपना अनुफव बताया मुझे हमेशा याद रहता ही विद्य आप बेटी ने कहा कि मैंने अपनी नोकरी छोड़ दी कैरियर चोड़ दिए और स्टार्ट अब शुरू किया और मेरी मां को जब पता चला तो मेरी माने तुर्ण का अफ्षार्बनाश कि यहने इतना मां को जटका लगा लेकिन बाद में वो बेटी स्टार्टर में बहुत सपर रही थी आपको सोचना चाहिए कि आप अपने भाव विश्व में अपने बच्चे को जकडने का प्रयास तो नहीं कर रहे हैं और इसलिए आपका परिवार आपकी परंपराएं उसमे मुल्भूत मुल्यों को कैसे जोर दें हमें आइडेंटिफाय करना चाहिए जैते हमारे यहां कहां जाता है जन सेवा ही प्रभु सेवा है यह हमारे सास्त्रों में मुल्य के रूप में है लेकिन आपके घर में पुजाव पार तो बहुत होती हैं दुनिया को दिखता है कि आप बहुत धार्मिक है रिच्वल से भना जीवन है लेकिन आप जन सेवा में कहीं नजर नहीं आते हैं अब जब आपके संता यह विरोधाभास देखती हैं तो उसके मन में कॉन्फ्लिक्स शुरू हो जाता है सवाल खड़े हो जाते हैं और सवाल उठना स्वाभाविक में है उसी प्रकार से भी हमारे मुल्य है कि जीव मात्र से परमात्मा का वास है उसी प्रकार से हम सब की मान्यता है और हमें यह सिखाया गया है हमारे जीवन मुल्य के रुपे प्रस्तावित हो चुका है और हमारी सोच हैं कि जीव मात्र में परमात्मा का बास है लेकिन आप आपके घर में जो काम करने आते हैं जाड़ू पोच्छा लगाने आते हैं लीफ चलाने वाला होता है आपको स्कूल में छोड़ने वाला ओटो दिख्षा द्राइबर है क्या कभी आपने उनसे उनके चिंता और चर्चा की हैं क्या कभी आपने पूछा वे आपके परिवार में तो किसी को कॉरोना नहीं हुआ है ना आपके परिवार के तो सब सुखी है ना आप जिस गाउं से आये हो उस गाउं में तो सब ठीक है ना क्या आपने कभी पूछा है अगर आप ऐसा करते तो आप पर सवाल नहीं खड़े कर रहा एक सामान्य वहवार की बात कर रहा हूं कुछ लोग वाकई ऐसा नहीं करते हैं बच्चे का बथड़े होता है बहुत सारी तैयारिया होती है कितने लोग अपने घर में काम करने वालों से कहते हैं कि जो भी काम करना है पांच बजे तक महमान के रुप में कपड़े पहन करके अच्छे कपड़े पहन करके परिवार के सब को ले करके आ जाना आप देखिए आप उनसे क्या कहते हैं आज घर में बहुत से महमान जाने वाले हैं देर तक रुपना पड़ेगा आप ऐसा कहने के बजाए क्या कहते हैं देखो कल बह आग्या जाना देर से आऊंगा देर से आऊंगी याने आपका बेच्चा देख रहा है कि इतना बड़ा उत्सव है घर में लेकिन वो जो मेरे लिए मेहनत करते हैं दिन रात वो तो इसमें हिस्थेदारी नहीं है और तभी उस बच्चे के मन में टक्राव शुरुक होता है मैं आपको एक और उधान देता हूं हम कहते हैं बेटा बेटी एक समार इमुल्य है हमारे हमारे यहां देव रूप की जो कलपना की गई है उसमें श्त्री भगवान का उतना ही महत्व है लेकिन हमारे घर के वातवर में बेटे और बेटी के बीश जाने अन जाने में जो उसके बाद जब वही बेटा समाज जीवन में जाता है तो उसके द्वारा नारी समानता में कुछ न कुछ कमी की संभावना बनी जाती है यह सही है कि परिवार के संस्कार अच्छे होते हैं तो बुराइया हावी नहीं होती है लेकिन 19-20 का ही फर्क होता है बेटा बेटे के वहवार में कुछ दू कुछ कमी रह जाती है इसलिए हमने जो अपना भाविश्व बनाया हुआ है वो जब वहवार की कसोटी पर खरा नहीं उतरता है तब बच्चों के मन में अंतरद्वन्त सुरू हो जाता है इसलिए मुल्यों को कभी भी थोपने का प् प्रेरित करने का प्रयास करें आखिकर बच्चे बड़े स्मार्ट होते हैं जो आप कहेंगे उसे वो करेंगे या नहीं करेंगे यह कहना मुझकल है लेकिन इस बात की पूरी संभावना होती है कि जो आप कर रहे हैं वो उसे बहुत बारी किसे देखता है और दोहराने के ल हमारे इतिहास हमारे पुरान हमारे पूर्खों की छोटी छोटी बातों को सहत्ता से जोड़ेंगे तो बच्चे भी प्रेरित होंगे आचार व्यहवार में उतरना आसान हो जाएगा